Hello friends, welcome to my S Y education formation channel में आपका स्वागत है दोस्तों। तो आज की नोटिफिकेशन में हम लेकर के बहुत बड़ा अपडेट प्रेजेंट है। देखें कि यूपी नया शिक्षा सेवा चयन आयोग ने संभाला कामकाज। यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग ने संभाला कामकाज, लंबित भर्तियों का काम हुआ शुरू। तो क्या है अपडेट, लगातार बने रहिए, हम बताने वाले हैं पूरा फुल डिटेल्स यहाँ पर, क्योंकि काफ़ी दिन से जो है विद्यार्थियों को इंतजार था कि जो लंबित जो कोर्ट का पहले हमारे नए शिक्षा सेवा चयन आयोग जो बन चुका था उसमें सदस्य और अध्यक्ष की नियुक्ति नहीं हुई थी। ये इंतज़ार बेसब्री से कर रहे थे कि कब जो है गठन का आयोग हो जाए, आयोग का गठन हो जाएगा पूरी तरह से, तो जो लंबित भर्तियां हैं पहले उसे पूरा कराया जाए। तो उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन पूरी तरह से हो चुका है। उत्तर प्रदेश नए शिक्षा सेवा चयन आयोग में 12 सदस्यों की नियुक्ति की गई है और लेकिन एक अध्यक्ष की नियुक्ति अभी तक नहीं हो सकी है। तो दोस्तों बता देते हैं कि अध्यक्ष की नियुक्ति न होने के कारण यह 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 है कि योग्य अभ्यर्थी नहीं मिल पाए हैं और जिस तरह से जो है फिर से अध्यक्ष की नियुक्ति हेतु आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। उत्तर प्रदेश जो है शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से बड़ी जानकारी लंबित भर्तियों पर आ चुकी है। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के सदस्य के द्वारा जो है कामकाज को संभाल लिया गया है और लंबित भर्तियों पर जो है काम शुरू करने का निर्देश भी मिल चुका है। पूरी तरह से जानकारी विस्तार से जाने के लिए हमारे वीडियो को फुल वॉच करें, वीडियो स्किप नहीं करें, लगातार बने रहिए क्योंकि फुल अपडेट हम इस जो है वीडियो में देने वाले हैं। चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि अगली वीडियो की आपको नोटिफिकेशन आसानी से प्राप्त हो जाएंगे। देखेंगे यूपी शिक्षा सेवा चयन आयोग सदस्य ने संभाला कामकाज, क्योंकि अध्यक्ष की नियुक्ति तो नहीं हुई है, सदस्यों की नियुक्ति हो चुकी है, तो सदस्य कामकाज संभाल चुके हैं। उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के नवनियुक्त सभी बारह सदस्यों के द्वारा शुक्रवार को लखनऊ में पूरी तरह से कार्यभार को ग्रहण कर लिया गया है। मुख्य सचिव उच्च शिक्षा एमपी जो एमपी अग्रवाल ने सभी सदस्यों के साथ बैठकर भी कर ली है बातें अच्छे से और लंबित भर्तियों के लिए प्रक्रिया शुरू कराने का निर्देश भी दे दिया है। ठीक है, आप सभी की जानकारी के लिए बता देते हैं कि नए शिक्षा सेवा चयन आयोग में सचिव और परीक्षा नियंत्रक जो होता है समेत अन्य पदों पर जो है प्रतिनियुक्ति की तैनाती के लिए पत्र को जारी कर दिया गया है और अध्यक्ष और प्रशासनिक ढेर सारे पदों पर जल्द नियुक्तियां देखने को मिलेगी। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग बोर्ड के कार्यालय को ही नया शिक्षा सेवा चयन आयोग का कार्यालय बनाया गया है। अब बात करते हैं नई शिक्षा सेवा चयन आयोग के कमरों की साफ सफाई की, तो पूरा उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग में कक्षाओं की साफ सफाई का कार्य भी शुरू हो चुका है और सभी नवनियुक्त सदस्य नाम सूचित योगेंद्र नाथ सिंह, Bimal Kumar Vishwakarma, Rajendra Prajapati Singh, Kirti Gautam, doctor Vinod Kumar Singh, professor Raj Narayan Shukla, doctor Seema Shakya, doctor Harendra Kumar Rai, doctor Radha Krishna, doctor Rohidas Singh और डॉक्टर कृषि वर्मा सोमवार मंगलवार से जो है इस तरह से बारह सदस्य अपने कक्ष में बैठना शुरू करने वाले हैं। अब बता देते हैं कि आप सभी को यह बता दिया जाए कि प्राथमिक माध्यमिक शिक्षा में नियुक्ति एवं अन्य प्रकारों की जुड़ी फाइलें भी जो बाइंडिंग होने लगी है। तो लगातार आपको बता देते हैं कि दोस्तों यहाँ पर नए आयोग से शुरू हो सकेगी जल्द लंबित भर्तियाँ, जारी होगी तिथि। तो बिल्कुल एक दो तीन दिन के अंदर अंदर जिसे इसी सप्ताह के बीच में आपको कुछ खुशखबरी सुनने के लिए मिल सकती है। और यहाँ पे उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग का गठन हो चुका है, सदस्यों ने कामकाज भी संभाल लिए हैं और इसके अलावा प्रतिनियुक्ति हेतु पत्र जारी हो चुका है। सिर्फ अध्यक्ष की नियुक्ति होना शेष है और मिली जानकारी के अनुसार जो है उत्तर प्रदेश में शिक्षा सेवा चयन आयोग की पुरानी लंबित भर्तियों पर जो है सबसे पहले शुरू करेगा। मिली जानकारी के अनुसार टीजीटी पीजीटी की एग्जाम तिथि जारी होगी और प्राथमिक शिक्षक भर्ती विज्ञापन हेतु जल्द ही शेड्यूल्स देखने के लिए मिल सकता है। इसके अलावा यूपी में टेट को लेकर के बड़ा फैसला और शिक्षा सेवा चयन आयोग के माध्यम से देखने के लिए मिल सकता है। तो कोई भी भर्ती से रिलेटेड, कोई भी अपडेट एजुकेशन से रिलेटेड यदि आपको चाहिए तो हमारे चैनल पे आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि हर चीज़ का अपडेट हम समय समय प्रोवाइड करेंगे। Thanks for watching, God bless you.